नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SWADHYAYSHRI में, और आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों, अगर आप, आप लोगों को लगता है कि हम लोग मेहनत करते हैं आप लोगों को समझाने के लिए, आप लोगों को पढ़ाने के लिए हमें मेहनत करनी पड़ती है और आपको हमारा पढ़ाया समझ में भी आता है, तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग हमें सपोर्ट करोगे। क्या करोगे? आप लोग हमें सपोर्ट करोगे। दोस्तों, मेहनत कर रहे हैं इसलिए आप लोगों से बोल देते हैं। ये मैंने ऐसे ही बना दिया, नॉर्मली मन से किया कुछ करने का तो कर दिया। तो अपनी मेहनत, हम लोग मेहनत कर रहे हैं तो इसलिए ही आप लोगों से बोल देते हैं, और नहीं मेहनत कर रहे होते तो फिर बोलते क्यों भाई? फिर बोलने का हमें कोई अधिकार भी नहीं होता। लेकिन अभी आप लोगों को अपना परिवार माना है हमने, आप लोगों के लिए ही सब कुछ चल रहा है, आप लोगों को ही हमने अपना सब कुछ माना है, हमने माना है कि आप लोग ही। <clears throat> अब इसमें इतना कुछ हो जाता है ये नहीं पता था मुझे, ये भयंकर है भाई, ठीक है ना, <laughs> ये भयंकर हो रखा है। तो आप लोगों को परिवार की तरह मानते हैं हम लोग, हम लोग मानते हैं कि आप लोग हमारे परिवार हो और परिवार के सदस्यों से ही सब कुछ कहा जाता है। इसलिए आपको एक विश्वास के साथ, एक भरोसे के साथ आप लोगों से कहते हैं कि लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। आपके लाइक करने से मोटिवेशन मिलता है और जैसे ही आप लोग शेयर करते हो आपके परिवार की संख्या बढ़ती है, आपको दे आपके परिवार से जुड़ने वालों की लोगों की संख्या बढ़ जाती है, आपका परिवार बड़ा होने लगता है, हमें अच्छा लगता है और हम और ज़्यादा मेहनत करने की कोशिश करते हैं। हमें लाइव लेकर आइए, टीचर्स को लेकर आइए, सब कुछ अब आपके हाथ में है। <clears throat> चलिए दोस्तों, अब पढ़ाई करते हैं। गौर करिए, यहाँ पर आप जानते हो कि ये क्लास हमारी किसकी होती है? हिंदी की होती है। किसकी? हिंदी की। ये क्लास हमारी हिंदी की होती है और हमारा टॉपिक चला हुआ है क्या? varnmala. और varnmala में स्वर को हमने कंप्लीट कर लिया था। अब हम देखते हैं व्यंजन के बारे में। क्या देखते हैं? अब हम देखते हैं व्यंजन के बारे में, ठीक है ना। हम व्यंजन को देखते हैं और व्यंजन में भी, सॉरी दोस्तों फ़ोन आ गया था, और व्यंजन में भी हमने आपके स्पर्श व्यंजन जो कि 25 प्लस 2 27, अगर दो उत्क्षिप्त उत्क्षिप्त को शामिल कर लिया जाए, डे और ढ को शामिल कर लिया जाता है, ठीक है। उष्ण को देखा, आपका अंतस्थ को देखा और आपका संयुक्त व्यंजन को देखा। अब हम देख रहे थे आगत ध्वनियाँ। क्या देख रहे थे हम? आगत ध्वनियाँ।
आगत ध्वनि, आगत ध्वनि कौन सी है? ज और फ, ज और फ, ज और फ। देखा इन दोनों के नीचे एक छोटा सा बिंदु लगा हुआ है, ठीक है ना, एक बिंदु लगा हुआ है इन दोनों के नीचे। तो अब हम देखते हैं जो हमारी आगत ध्वनियाँ होती क्या है। आगत ध्वनियाँ किसी अन्य भाषा से आती है, इनका विकास किसी अन्य भाषा में होता है। आगत ध्वनियाँ ज और फ है, उन्हें आगत ध्वनि आगत ध्वनियाँ कहते हैं क्योंकि यह अरबी और फारसी भाषाओं से आई है। क्या यह अरबी और फारसी भाषाओं से आई हुई होती है। ये जो शब्द आए हुए हैं, जो वर्ण आए हुए हैं, ये अरबी और फारसी भाषाओं से आए हुए हैं। जैसे अगर बात करता हूँ मैं, आगत ध्वनियाँ किसी अन्य भाषा में इनका विकास होता है और किसी अन्य भाषा में इनका प्रयोग कर लिया जाता है। जैसे हिंदी में किया जा रहा है, ज और फ, ये दो आगत ध्वनि है हिंदी में। क्या है? ये दो आगत ध्वनि है हिंदी में, ज और फ। इनका उपयोग ये अरबी और फारसी भाषा से आए हुए शब्द है। अगर बात करता हूं तो आपके जो एग्जाम्पल की अगर हम बात करते हैं, जैसे जहर, क्या होगा? जहर, ठीक है ना, समझ में आ गया ना। मैं दोबारा से बताता हूँ, कभी आप लोगों की समझ में ना आया और आप लोग बोलो कि सर ने बस ऐसे ही बोल दिया, ठीक है ना। अब देखिए, आगत ध्वनियाँ वे होती है जो किसी अन्य भाषा से आती है और किसी दूसरी भाषा में उनका प्रयोग कर लिया जाता है। उनका प्रयोग इसलिए कर, कर लिया जाता है, लेकिन निर्माण किसी अन्य भाषा में होता है, तो ये दूसरी भाषा से किसी दूसरी भाषा में आती है, तो ये आगत ध्वनियाँ यानी आगत व्यंजन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? आगत व्यंजन भी कहते हैं। ये ज और फ हिंदी की दो आगत ध्वनियाँ हैं या आगत व्यंजन हैं जिनका उपयोग जो अरबी और फारसी भाषा से बने हुए हैं, ठीक है ना। तो जैसे जहर, कागज़, वो कागज़ नहीं होता, कागज नहीं होता, कागज होता है, कागज। ज क्या होता है? ज होता है, ज, ठीक है ना। अब देखिए आपका और कुछ होता है, जिंदगी, क्या होता है? जिंदगी, ये होगा आपका जिंदगी। जहर आपका कागज, जहर, कागज, जिंदगी, फकीर, अंग्रेजी, क्या होगा? फकीर, अंग्रेजी। जहर, कागज, अंग्रेजी, अंग्रेजी लिख लेते हैं हम, अंग्रेजी। अरे क्या नहीं लिखा जा रहा है, क्या दिक्कत हो रही है यार? कभी कभी तो ऐसा होता है दोस्तों कि समझ में नहीं आता हो क्या जाता है।
अंग्रेजी। क्या हुआ? अंग्रेजी, ठीक है ना। तो ये शब्द होते हैं जो जहर, कागज़, अंग्रेजी, फ़कीर, ये सभी शब्द कैसे होते हैं? ये सभी शब्द अंग्रेजी के शब्द होते हैं, सॉरी ये सभी शब्द अरबी और फारसी भाषाओं से आए हुए आगत ध्वनि से बने होते हैं। ज़ और फ हिंदी की दो आगत ध्वनियाँ हैं। कैसी? हिंदी की दो आगत ध्वनियाँ हैं, ज़ और फ, ठीक है ना। तो आपने देख लिया कि टोटल कितना हुआ, ये सब कुछ कैसे और कैसे हुआ है। टोटल हमने अब तक कितना पढ़ा है, अब, अब तक हमने पढ़ा है आपका कितना। अगर नेक्स्ट पेज हम लोग ले लेते हैं, नेक्स्ट पेज, अगर हम नेक्स्ट पेज लेते हैं और हम लोग देखते हैं, ठीक है, तो आगत ध्वनि हमने देख लिया। हमने देखा कि जो आपके स्वर थे वो कौन कौन से थे, ए, आ, ई, बड़ी उ, बड़ा उ, आपका री, ए, ऐ, ओ और औ, ठीक है। तो दो, चार, छः, आठ, दो, दस और एक ग्यारह, तो कुल कितने हुए? कुल हुए कितने? ग्यारह। कितने हुए? ग्यारह। अगर हम बात करते हैं आपकी अंग और ए को, आप लोग बोलेंगे कि अंग और ए भी तो सर इसमें होते हैं, तो अंग और ए अयोगवाह माने जाते हैं। क्या? अयोगवाह माने जाते हैं। क्या माने जाते हैं? अयोगवाह स्वर माने जाते हैं। तो स्वर कितने हुए? ग्यारह। अगर मैं बात करता हूँ स्पर्श व्यंजन की, देखिए मेरा काम है पढ़ाना आप लोगों को अच्छी तरह, ये नहीं है कि मैं ऐसे ही रैन कर, क्या कर दूं, मैं ऐसे ही आपको पढ़ा दूं ऊपर ऊपर से और निकलता चला जाऊं, निकलता कोर्स खत्म करवाता चला जाऊं, ऊपर ऊपर से चैप्टर पढ़ता हुआ चला जाऊं, ऐसा नहीं होता दोस्तों। अगर आ, कुछ करना है तो पूरी शिद्दत से करो, पढ़ाई करो तो शिद्दत से करो, प्यार करो तो भी शिद्दत से करो, इतना करो कि सामने वालों को भी लग जाए कि हाँ भाई इसने किया है। दर्द मिलेगा तो भयंकर मिलेगा और साथ मिलेगा तो भी भयंकर मिलेगा। भाई दर्द मिलेगा तो खुल के दर्द को जी लो, नहीं सामने वाले को भी लगना चाहिए कि हाँ इसने किया है। और इसी तरह पढ़ाई को करो तो पूरी शिद्दत से करो, और अगर मैं पढ़ा रहा हूं तो पूरी शिद्दत से पढ़ाऊंगा। आप लोग पढ़ रहे हो तो पूरी शिद्दत से पढ़ो, ऐसे पढ़ो कि ये आखिरी दिन है, बस आज ही पढ़ाई है और कल ये एग्जाम है, ठीक है ना। तो अच्छे से पढ़ो, बस हम तो इतना ही चाहते हैं कि आप लोग हमें थोड़ा सपोर्ट कर दो, क्योंकि मेहनत की जाती है आपको यहाँ पे पढ़ाने में, ठीक है। ये ग्यारह लिखा हुआ है, कितना? ये ग्यारह लिखा हुआ है, ग्यारह। और आपकी जो क्लास होती है नाइन ए एम पर होती है, आठ, आठ ए एम पर मैं लिख देता हूँ आठ ए एम और नाइन ए एम पर। ये आपकी बायो की क्लास होती है, किसकी? बायो की क्लास होती है। और ये आपकी हिंदी की क्लास होती है सुबह, ठीक है ना। ये आपकी हिंदी की क्लास होती है। दोनों टॉपिक वाइज क्लास चल रही है, बहुत अच्छे से चला रहे हैं, बहुत अच्छे से आप लोगों को कराने की कोशिश की जा रही है। शाम को सात बजे और शाम को आठ बजे, सात पी एम पर और आठ पी एम पर। सात पी एम पर होते हैं आपके क्या, सी डी पी की क्लास, सी डी पी की क्वेश्चन आंसर चल रहे हैं। और अगर बात करता हूं मैं आठ बजे की सी डी पी के, और आठ बजे की बात करता हूं तो आठ बजे चले हुए आपके हिंदी की क्वेश्चन सीरीज, हिंदी एमसीक्यू, ठीक है। ये आपका टाइम टेबल अभी चार क्लास आपकी चली हुई है और जल्दी ही आपकी CURRENT AFFAIR- की क्लास भी आने वाली है, क्योंकि सीडीपी का जो है वो अट्ठाईस तारीख को एग्जाम हो जाएगा, उसके बाद सीडीपी का थोड़े दिन के लिए उसे ब्रेक देंगे और आपका क्या चलेगा, आपका सुबह CURRENT AFFAIR- की क्लास चलेगी। और यूपी पुलिस वाले स्पेशल ध्यान से सुन लो, अगर यूपी पुलिस की बात करता हूँ तो यूपी पुलिस वाले तो स्पेशल सुनो, क्योंकि यूपी पुलिस के लिए ही, यूपी पुलिस के लिए और यूपी लेखपाल वालों के लिए, देखिए यूपी पुलिस और यूपी लेखपाल वालों के लिए, यूपी लेखपाल वालों के लिए जल्दी ही स्टैटिक जीके की क्लास, हिंदी आपकी चली हुई है, जल्दी ही स्टैटिक जीके की, CURRENT AFFAIR- की और यूपी जीके और अदर आपके जो मैथ क्वेश्चन, मैथ की, मैथ की सब कुछ आने वाली है, ठीक है। तो ध्यान रखिए जल्दी ही आपके लिए स्टैटिक जीके की क्वेश्चन आंसर की सीरीज शुरू होने वाली है। उसी तरह यूपी जीके के क्वेश्चन और उसी तरह यूपी और हिंदी आपकी चली हुई है, ठीक है ना। तो जल्दी से तैयार हो जाइए, स्टैटिक जीके, CURRENT AFFAIR-, आपका हिंदी और आपका यूपी जीके के, यूपी जीके, हिंदी के एमसीक्यू और यूपी जीके के एमसीक्यू आप लोगों के लिए बहुत जल्दी क्लासेस आने वाली है। तो तैयार हो जाइए और अच्छे से क्लास को टाइम टेबल के हिसाब से लीजिए, टाइम पर आइए और अच्छे से पढ़ाई करिए और जल्दी से हमें लाइव लेकर आइए। अपनी सपोर्ट को इतना बढ़ा दीजिए, इतना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए कि लोगों को पता चलना चाहिए कि हाँ SWADHYAYSHRI वाले हैं, कि SWADHYAYSHRI वाले हैं, कि हम सब SWADHYAYSHRI वाले हैं, पता लगना चाहिए। चलिए पढ़ाई करते हैं। तो कुल स्वर कितने होते हैं? कुल स्वर लिखे हैं मैंने ग्यारह, ठीक है, ग्यारह होते हैं, मैंने लिखवा दिया। दो अयोग वहां होते हैं, अंग और है। अब बात करते हैं व्यंजन की। अगर मैं स्पर्श व्यंजन की बात करता हूं, क्या करता हूं, स्पर्श व्यंजन की बात करता हूं तो पच्चीस, और अगर उत्क्षिप्त को शामिल कर लूं तो दो, तो टोटल कितने हो गए, सत्ताईस हो गए। मैं दोबारा से इसलिए करवा रहा हूं, थोड़ा सा रिवीजन आपका हो जाएगा ये, ठीक है ना। अगर अंतस्थ व्यंजन की बात करता हूं, अंतस्थ व्यंजन की अगर मैं बात करता हूं तो अंतस्थ व्यंजन का मतलब है आपका कितने, कुल चार होते हैं, ठीक है। अगर आपका उष्म व्यंजन की बात करता हूं, क्या करता हूं, उष्म व्यंजन की बात करता हूं तो ये भी कितने होते हैं, चार होते हैं। अंतस्थ हो गए, उष्ण हो गए, आपके संयुक्त व्यंजन। अगर मैं संयुक्त व्यंजन की बात करता हूं, क्या करता हूं, संयुक्त व्यंजन की बात करता हूं तो चार ये होते हैं और दो आगत ध्वनि होती है, कितनी, दो। तो कितने हो गए ये, ये हो गए आपके सात और सात और चार ग्यारह, सात और चार ग्यारह और चार पंद्रह और सोलह, जो सॉरी चार दो चार तीन बारह, ठीक है, कितने हुए सत्ताईस प्लस बारह और दो चौदह, कितने हो गए, ये हो गए आपके एक और तीन और एक चार, इकतालीस और ग्यारह ये हो गए आपके टोटल कितने हो गए, ये हो गए आपके दो और फाइव, कितना हो गया फिफ्टी टू। टोटल कितने हुए वन फिफ्टी टू हो गए, जो आज तक हमने अच्छे से पढ़ाई की है। क्या क्या है जो हमने अच्छे से पढ़ाई की हुई है, ठीक है ना, बावन, ठीक है ना, ये आपको समझ में आ गया। टोटल कितने होते हैं बावन। आगत ध्वनि आपकी कंप्लीट होती है। आगत ध्वनि मैंने आपको बता दी कि दो आगत ध्वनि आई हुई है और आगत ध्वनि कौन सी होती है ये मैंने आपको बता दी है। तो अब देखिए आज जो हमारा चला हुआ है उच्चारण स्थान के आधार पर व्यंजन के प्रकार। क्या उच्चारण स्थान के आधार पर हमारा जो हेडिंग होगा वो बना लीजिए, उच्चारण स्थान के आधार पर, उच्चारण स्थान के आधार पर, उच्चारण स्थान के आधार पर, ठीक है, उच्चारण स्थान के आधार पर। अब एक बात देखिए, उच्चारण स्थान का मतलब कि कौन से व्यंजन का उच्चारण किस स्थान से होता है। हमारी वर्णमाला बनी थी, अब ऐसा तो है नहीं कि हमारी जो वर्णमाला थी वो ऐसे ही बना दी गई। वर्णों का विकास हुआ, आपको समझाया गया था, ठीक है, वर्णों का विकास हुआ, वर्णमाला बनी। अब वर्णमाला पे प्रॉब्लम ये आई कि हम कैसे वर्णों का चुनाव कैसे करें, किस क्रम में उन्हें रखें। जैसे हमने स्वर का चुनाव किया था कि पहले कंठ वालों को रखो, फिर हमने कहा अब आप तालु वालों को रखो, ठीक है ना, कंठ तालु, फिर कहा मूर्धन्य है, फिर दंत है, फिर ओष्ठ है, इस प्रकार। तो यही रूल हमने किस में लगाया, यही रूल हमने लगाया आपका किस में, यही रूल हमने लगाया आपका आपका व्यंजन में, कि पहले किसे रखना है और कैसे रखना है। ऐसा तो नहीं है कि ऐसे तो हम यहाँ पे तय से शुरू करेंगे, कै के बजाय हम कैसे हमारी वर्णमाला शुरू होती है व्यंजन, लेकिन हम कैसे हमको तय से शुरू करेंगे, फिर हम तय न तय थे न लिख के हम च लिखेंगे, फिर हम कै कै लिखेंगे। बिल्कुल ऐसे वर्णमाला लिखी जा सकती थी, लेकिन नहीं, वर्णमाला बनाने वालों ने विशेष ध्यान रखा किस बात का, उन्होंने विशेष ध्यान इस बात पर दिया, उन्होंने विशेष ध्यान इस बात पर दिया कि जो वो बना रहे हैं, जैसी वर्णमाला बना रहे हैं, उसका कोई ना कोई आधार होना चाहिए। भाई आधार होगा तभी तो कुछ ना कुछ होगा। अगर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, इतनी डिटेल में आपको बता रहा हूँ, तो उसका एक ही कारण है ताकि आप लोगों का आधार मजबूत हो सके, आपका धरातल मजबूत हो सके, आपकी नींव मजबूत हो सके। अगर नींव मजबूत है तो महल उतने सालों तक खड़ा रहेगा जितनी मजबूत नींव होगी। तो हमारे जो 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 हमारे वर्णमाला को लिखने वाले थे उन्होंने इसका अध्ययन किया और इसे एक क्रम निर्धारित किया। सबसे पहले उन्होंने क्या किया, उन्होंने देखा ये हमारा मुख है। अगर मैं मुख की बात करता हूँ, मुझसे ड्राइंग ड्राइंग बनानी नहीं आती, ठीक है, तो आप लोग थोड़ा सा मेरा साथ देंगे और मेरा कोऑपरेट भी करने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना, और अच्छा सा बना सकते हैं ना, चलो ट्राई करते हैं।
शायद और अच्छा हम बना लेंगे, मुझे लगता नहीं मैं बना लूँगा, लेकिन मैं फिर भी कोशिश करना चाहूँगा। ठीक है, यहाँ से आए और ऐसे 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 हमने ये मुंह बनाया और यहाँ से गए हम यहाँ। अरे वाह, थोड़ा सा ठीक बन गया है ना, ज़्यादा तो नहीं बना पाया मैं, लेकिन थोड़ा सा मैंने आ, हाँ अपने सर को मैंने क्या किया, सर को मैंने अब गर्दन पे रख दिया है <laughs> थोड़ा सा, ठीक है ना। तो ये ये जो है ये हम मान लेते हैं इसके आ, क्या हो गए, ये दो इसके होठ होंगे। क्या होंगे, ये होठ होंगे, ठीक है। यहाँ से ये बोलता है, ये ठुड्डी हो गई और <laughs> ये क्या हो गया पता नहीं, चलो ठीक है देखते हैं। जब मान लीजिए ये होठ है, ये दो, ये सर हो गया, तो ये क्या हो गया पता नहीं, जैसा भी आप लोग समझ जाओगे। अब देखिए यहाँ पे होता है कंठ, क्या होता है कंठ। कंठ के जस्ट ऊपर की तरफ होता है तालु, क्या होता है तालु। यहाँ पे होता है आपका मूर्धन्य, ठीक है। यहाँ पे आपका होता है कंठ, तालु, मूर्धन्य, और आपका यहाँ पे होता है दंत, क्या होता है दंत, ठीक है। और यहाँ पे क्या होता है आपका, यहाँ पे होता है ओष्ठ या होठ कह सकते हैं हम, होठ लिख लीजिए, अच्छा लगेगा आप लोगों को समझ में भी अच्छे से आ जाएगा, होठ, ठीक है। और ये हमारी जीवा हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है ना, ठीक है। अब आपने देखा कंठ, तालव्य, मूर्धन्य, क्या होगा, कंठ, तालव्य, मूर्धन्य, तालव्य कर लेते हैं इसको, कंठ, तालव्य, मूर्धन्य, यहाँ पे आपके दंत और यहाँ पे होष्ठ। अब हमने जब हम जब हम किसी भी वर्ण का उच्चारण करते हैं तो सबसे पहले श्वास कहाँ से आती है, हमने बोला कै, हमारे अंदर से आई वायु और गले के द्वारा होती हुई मुख से बाहर निकल गई, बिल्कुल ऐसे हुआ है ना भाई। मैंने बोला राम, मैंने बोला श्याम, मैंने बोला मोहन, मैंने बोला प्रिया, मैंने बोला सीता, मैंने बोला गीता। तो सबसे पहले हमारे जो वायु आती है वो हमारे फेफड़ों से आती है। कहाँ से? हमारे फेफड़ों से आती है वायु, और यहाँ से होती हुई ऐसे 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 गले तक पहुँचती है, और गले से होती हुई और हमारे मुख से और बाहर निकल जाती है, यहाँ से बाहर निकल जाती है, सब जानते हैं, ठीक है ना। लेकिन सबसे पहले वायु कहाँ पर टकराई, सबसे पहले वायु कहाँ पर टकराई, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा आवश्यक है। सबसे पहले देखिए, मैं आराम से पढ़ाऊंगा, ऐसे ही पढ़ाऊंगा, अच्छे से पढ़ाऊंगा, लेकिन ठीक है ना, तो बस सपोर्ट करिए, <clears throat> ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचना चाहिए अब ये वीडियो, ठीक है ना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए, ये आप लोगों की जिम्मेदारी है।
अब ठीक सा लग रहा है ना? चलो अब ठीक सा लग रहा है थोड़ा सा, पहले लटक सी रहा था तो इसको थोड़ा सा लंबा कर देते हैं ताकि लगे कि ये हमारा शरीर सा भी है। हाँ अब कुछ लग रहा है, थोड़ा सा, थोड़ा सा आ गया दम। अब देखिए जैसे ही कोई हमने कै का उच्चारण किया, सबसे पहले मैं कै को बोल देता हूँ, हमने कै का उच्चारण किया तो हमारे किस मुख के या गले से लेकर हमारे मुख के किस हिस्से में वायु ने प्रेशर डाला या घर्षण किया या कंपन उत्पन्न की। देखिए आप भी मेरे साथ बोलिए, सेम ऐसे ही बोलना है। यहाँ पे होता है कंठ, यहाँ पे होता है ऊपर की तरफ पीछे तालव्य, इसके ऊपर, ऊपर कह रहा हूँ मैं, अब अंदर हाथ दे के नहीं बता सकता मैं, लेकिन बता रहा हूँ ऊपर की तरफ क्या होता है, मूर्धन्य, ये आपके दंत होते हैं और ये आपके होठ होते हैं। क्या होठ होते हैं, ठीक है, सबको पता है, लेकिन कुछ को नहीं पता होगा तालु कहाँ है। लोग तालु इसको बताते हैं इसको, लेकिन तालु होता है यहाँ ऊपर की तरफ पीछे थोड़ा, है ना, ऊपर की तरफ। ये मूर्धन्य में आ जाएगा, यहाँ पे मूर्धन्य, और ये आपका ओष्ठ है, और ये सादंत है, और ये ओष्ठ है, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने किसी भी वर्ण का उच्चारण किया, मैंने किसी भी वर्ण का उच्चारण कर लिया। जैसे ही मैं किसी भी वर्ण का उच्चारण करता हूं तो वायु मेरे गले से आती है और गले से होती हुई कहाँ पहुंचती है, मेरे कंठ में आती है। मैंने बोला कै, हाथ रखिए यहाँ पर, उंगली रखी, कै, ख, ग, घ, ड, ए, आ, ठीक है, बोल दिया, साथ दोबारा बोलिए। अब हाथ यहाँ पे रखिए, बोलिए क, ख, ग, घ। अब रखिए हाथ होठ पे, क, ख, ग, घ। होठ को दबा लीजिए, नीचे होठ को पकड़ लीजिए ऐसे, क, ख, ऐसे पकड़ लीजिए, पकड़ लीजिए, चलने मत दीजिए, ठीक है। क, ख, ग, घ। कुछ फर्क पड़ा? कुछ फर्क नहीं पड़ा। मैंने होठ को भी पकड़ लिया, मैंने दांत को भी पकड़ लिया, क, ख, ग, घ, ड, नहीं पड़ा। लेकिन अगर मैं गले को दबाता हूँ तो देखिए, <coughs> मैंने जैसे अपने कंठ को दबाया, प्रेशर डाला, आप मत डालना कोई भी, ठीक है ना, मैं डाल रहा हूँ, मैंने डाला, देखिए क, ख, घ बदल गया। इसका मतलब है जो क वर्ण है, जो क, ख, ग, घ, ड है, इनका उच्चारण स्थान क्या है, कंठ है। जब हम क वर्ग का उच्चारण करते हैं तो हमारे जो वायु है हमारे यहाँ से कंठ से टकराती है। कहाँ से? कंठ से टकराती है, ठीक है ना, कंठ से टकराती है और उसके बाद कहाँ से होती है, मुंह से होती है, बाहर निकल जाती है, अन्य किसी स्थान पर प्रेशर नहीं डालती, कंपन उत्पन्न नहीं करती। तो जितने भी ये वर्ण हुए जो कंठ से, कंठ पे कंपन उत्पन्न करते हैं, उनको हमने किस वर्ग में रख दिया, कंठ वर्ग में रख दिया। उसके बाद हमने उन वर्ण का चुनाव किया जो आपके तालु में आते थे। अब हमने देखा च वर्ण का उच्चारण करके, च, छ, ज, देखिए कंठ पे हाथ रखिए, च, छ, ज, झ, कुछ नहीं हुआ। अब यहाँ पे रखिए थोड़ा सा दबा के, च, छ, ज, झ, अ, तो प्रेशर कहाँ पे आता है? जब वायु निकलती है तो वायु ऐसे आएगी और तालू पे टकराएगी और ऐसे बाहर निकल जाएगी। ऐसे होता है ना, वायु यहाँ से आई, तालू पे टकराई, तालू पे घर्षण किया और बाहर निकल गई, है ना। हमारी जो जीभ है, जो हमारी जीभ है वो तालू को स्पर्श करने लगती है। किसको? च, छ, ज, झ, ऐ। हमारी जो जीभ है वो तालू को स्पर्श करती है। वायु के घर्षण के साथ साथ हमारी जीभ तालू को स्पर्श करने लगती है। तो हमने उन सभी वर्ग को तालू में रख दिया, उन सभी वर्णों को तालू में रख दिया, व्यंजन को, जिनका उच्चारण स्थान तालू से हुआ। उसके बाद हमने क्या किया, हमने देखा तालू हो गया मूर्धन्य, हमने उन वर्ण सभी वर्णों का उच्चारण करना शुरू किया, बचे हुए जितने बच गए, और उनमें से हमने उनको अलग किया जिन जिसमें हमारी जीभ किसको स्पर्श करती है, तालू को, सॉरी, जिससे हमारी जीभ मूर्धन्य को स्पर्श करती है और वायु मूर्धन्य से घर्षण लेके निकल जाती है। ठीक है, उसके बाद हमने देखा दंत्य का, और दंत्य के लिए हमने उनका प्रयोग किया जब किनका, ते, थे, जब हमारी जीभ किसको स्पर्श करती है, दंत को स्पर्श करती है, दांतों को स्पर्श करती है, उन सभी वर्णों को, उन सभी व्यंजनों को हमने दंत्य वर्ण में रख दिया, दंत वाले वर्ग में रख दिया। और जिन वर्णों का उच्चारण करते समय हमारे होठ आपस में मिल जाते हैं, सट जाते हैं और होठों से उनका उच्चारण होता है, प, फ, ब, भ, म, प, फ, ब, भ, म। जीभ को एक जगह रोक लीजिए फिर भी आप उच्चारण कर पाओगे, प, फ, ब, भ, म। कारण क्योंकि इनका उच्चारण होठों से होता है, किससे? होठों से होता है। I hope कि समझ में आया होगा और मैं अभी इसको यहीं पे रखते हैं, आगे चलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पेज लेते हैं और मैं यहाँ पे कुछ ड्रॉ करना चाहता हूँ। ड्रॉ कुछ नहीं करूँगा, मजाक कर रहा हूँ, बस लिख रहा हूँ। जो मैं चार्ट बनाऊंगा साथ साथ बनाना है आप लोगों को। अभी हमारे पास इतना टाइम है कि हम लोग चार्ट बना सकते हैं, ठीक है ना। थोड़ा सा इसको डार्क कर लेते हैं और थोड़ा सा डार्क ये लीजिए, ठीक है ना। चलिए अब हम देखते हैं, चलो इसको येलो कर लेते हैं यार, है ना, येलो, ठीक है। अब देखिए उच्चारण स्थान के आधार पर, हेडिंग तो हमारा वही चलेगा कि उच्चारण स्थान के आधार पर। तो कंठ है, क्या देखते हैं हम, हम वर्णों को उनके उच्चारण स्थान के आधार पर अलग अलग कैटेगरी में रखेंगे और पहले किसे रखेंगे उसका निर्धारण ऊपर से नीचे की तरफ करते रहेंगे। गले में जब वायु कंठ से ऐसे निकलेगी तो ऐसे करेंगे, लेकिन मैं लिखना शुरू करूंगा ऊपर से। तो सबसे पहले लिखिए कंठ, ठीक है। ये क्या होगा, ये आपका कंठ वर्ग होगा। क्या होगा, ये आपका कंठ वर्ग होगा। अबे यार पता नहीं क्या हो जाता है यार, जब पढ़ाने में मन लगता है इतना अच्छा सा तभी ये प्रॉब्लम होती है। कंठ, यहाँ पे लिखिए तालु और यहाँ पर लिखिए कंठ तालु मूर्धन्य। क्या लिखिए यहाँ पर, मूर्धन्य। क्या लिखेंगे, मूर्धन्य। क्या लिखेंगे, मूर्धन्य लिखेंगे। क्या लिखेंगे, मूर्धन्य। कंठ तालु मूर्धन्य दंत, ओष्ठ। क्या लिखेंगे आपका, यहाँ पे लिखेंगे ओष्ठ। ये क्या हो रहा है यार, ये बार बार क्या प्रॉब्लम हो रही है, क्या होगा, ओष्ठ। ठीक है, अब देखिए आप लोग, ये हुआ कंठ वर्ग, ये तालु वर्ग, ये मूर्धन्य, ये दंत, ये ओष्ठ्य। ठीक है ना, ये क्या हुआ, दंत है, और ये हुआ आपका ओष्ठ्य। ठीक है, ठीक है, ये कंठ वर्ग होगा, ये तालु, ये मूर्धन्य, दंत्य और ये ओष्ठ्य। ये सब आप लोगों को क्या करके रखना है, ये सब आप लोगों को अच्छे से बना लेना है। क्या करना है, ये सब आप लोगों को अच्छे से बना लेना है। मैं इस वाले पेज को सेव करना चाहूँगा, ठीक है, मैं इसको सेव करना चाहूँगा यहीं पर, ठीक है ना, सोलह थ्री थ्री सेवन, ठीक है, मैं इसको कंफर्म कर देता हूँ, ये सेव हो गया। ठीक है, अब हम नेक्स्ट पेज अपना ले लेते हैं। ठीक है, ये होगा कंठ, तालव्य, मूर्धन्य, दंत्य और ओष्ठ्य। ठीक है ना, अब हम देखते हैं कंठ में, हमने कंठ से उच्चारण किया कै का। क्या आफत हो रही है यार, क्या प्रॉब्लम है ये बार बार। कै, खे, गे, घ और डे, के, खे, गे, घ और डे, चे, छे, जे, झे, आई। यार इतना बुरा नहीं हो गया जितना बुरा आज हो रहा है दोस्तों, यार हद हो गई बिल्कुल। मतलब जब मन इतना अच्छे से पढ़ाने का होता है, पता नहीं क्या हो रहा है। ये आई है, ठीक है, च छ ज झ आई है। अभी आप ये चार्ट बना लीजिए, मैं आपको समझाऊंगा कैसे होता है, ठीक है ना। ये मूर्धन्य होगा, ये होगा टे, ठे, डे, ढे और अणे। बस आप चार्ट बना लीजिए, अभी साथ साथ चार्ट बनाइए आप लोग, ठीक है ना। उसके बाद टे, ठे, डे, ढे, अणे, यहाँ पे हम देखते हैं आपका क्या हुआ। इसको थोड़ा सा मैं क, ख, ग, घ, ड, ठीक है। यहाँ पे लिखिए च, छ, ज, झ, आई। यहाँ पे लिखिए ट, ठ, ड, ढ, अण, ठीक है। ट, ठ, ड, ढ और अण, ट, ठ, ड, ढ और अण, ठीक है। यहाँ पे लिखिए त, थ, द, ध, न। यहाँ पे लिखिए प, फ, बे, प, फ, बे, बे, भ और मैं। इसे बोलते हैं कंठ वर्ग, इसे तालु वर्ग, इसे मूर्धन्य, इसे दंत्य और इसे ओष्ठ। क्या बोलते हैं? इसे तालु, इसे मूर्धन्य, इसे दंत्य और इसे ओष्ठ्य बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इसे ओष्ठ्य वर्ग बोल देते हैं, ठीक है ना, ठीक है। तो आज के लिए हम इतना ही रखेंगे, आज के लिए हम लोग इतना ही रखेंगे, क्योंकि इसके बाद अगर मैं आपको पढ़ाता हूं तो हमारे पास टाइम नहीं बचता है। बस आप लोग लीजिए, इसे कंठे, तालव्य, मूर्धन्य, दंत्य और ओष्ठ्य वर्ग बोलते हैं। ये अलग अलग वर्ग है, इन्हें कंठ वर्ग, इसे क वर्ग बोलते हैं, इसे च वर्ग, इसे ट वर्ग, इसे त वर्ग, इसे प वर्ग बोलते हैं। ये प्रथमा, ये द्वितीय, ये तृतीय, ये चतुर्थ और ये पंचम, ठीक है। ये आपकी समझ में आ गई। इसको मैं दोबारा बता दूंगा आप लोगों को। अब हमारा जो है ये शुरू हो चुका है अच्छे से, हम लोग इसको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है ना। और मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इनका उच्चारण क में ही रखा गया, इसका च में ही रखा गया, मैं आपको ये भी बताऊंगा। अभी चार्ट आप लोगों ने बना लिया है, तो अगर आपको लगता है कि आप लोगों को पढ़ाया समझ में आता है, आप लोगों को अच्छा लगता है पढ़ाया हुआ, आप लोगों को लगता है कि आपके काम का है, आप लोग हमारी मेहनत को देखते हो कि हाँ हम लोग मेहनत करते हैं, सच में आप लोगों को पढ़ाने के लिए मेहनत की जाती है, तो आप लोग लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। बस आपसे इतना ही चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे पहुँचा दीजिए, ताकि आपका परिवार बड़ा हो सके और हम वो सब कुछ कर सके जो आपके लिए करना चाहते हैं। रोज़ आपसे कहते हैं क्योंकि आप पर अधिकार है, आप परिवार है हमारा, ठीक है। तो आज के लिए इतने रखते हैं दोस्तों, धन्यवाद।